Hello friends, this is Pavan Choudhary, welcome to Unacademy. MPPSC prelims जो है ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ मई को और आज हो चुका है एक मई, मात्र बीस दिन आप लोगों के लिए बचे हैं और इस बीस दिन में हम लोग रिग्रेसिव तरीके से M P P S C T A T के वीडियोस लाने वाले हैं। मैं तो कोशिश करूंगा कि तीन वीडियोस में रोज़ लेके आऊँ, लेकिन आपका जो सपोर्ट है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मतलब एक हज़ार तो व्यूज़ क्रॉस होना ही चाहिए, जो नहीं हो रहे हैं तो कोशिश करो कि एक हज़ार व्यूज़ क्रॉस हो जाए। और उसके बाद अलावा वीडियो के आखिरी में बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑफर आप लोगों के लिए है, तो उस ऑफर को मिस मत कीजिएगा। unacademy बहुत बेहतरीन ऑफर आप लोगों के लिए लेके आया है। तो इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे इंडिया के इंपॉर्टेंट डांसेस के बारे में, जो महत्वपूर्ण नृत्य होते हैं भारत में, पूरे भारतवर्ष के जो डांस हैं उनको हम लोग सिर्फ एक वीडियो में देखने वाले हैं। ऑब्वियसली बात है कि छोटी-छोटी क्लिप्स आपको होंगी। चलिए सबसे पहले हम लोग बात करते हैं जम्मू कश्मीर के अंदर होने वाला डांस, और उसको कहा जाता है Rauf या Dumkal के नाम से जाना जाता है। तो ये बेसिकली यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट जो ट्राइब्स आपको रहती हैं वो ट्राइब्स Rauf या जो Dumkal नृत्य है, इस Dumkal नृत्य को करती है। अगला जो इंपॉर्टेंट डांस है वो डांस है कथक, जो उत्तर प्रदेश और ऑलमोस्ट मतलब नॉर्थ इंडिया में उत्तर प्रदेश और कुछ मध्य प्रदेश, राजस्थान, इन कई सारे रीजन्स में आपको होता है, बट उत्तर प्रदेश उसका बेस माना जाता है। सबसे इंपॉर्टेंट कथक जो है वो भारत के क्लासिकल डांस, जो नो क्लासिकल डांस है भारत के, उनमें से एक क्लासिकल डांस है उत्तर प्रदेश का कथक, और जो एक समय पे मुगल दरबार में भी काफ़ी फेमस आपको हुआ करता था। और साथ ही इसके अंदर रामायण और महाभारत की जो स्टोरीज है, उन स्टोरीज पे जो नर्तक है वो बहुत शानदार डांस करते हैं। तो Kathak Dance उत्तर प्रदेश का, which is a classical dance of India. अगला जो डांस है वो डांस है Bihu, और Bihu डांस बिलोंग करता है असम को। स्पेशली वहाँ पर जब फसल कटाई होती है तो उस समय पर बड़े लेवल पर वहाँ के जो ट्राइबल्स और बाकी आम लोग जो हैं वो Bihu डांस आपको करते हैं। बहुत फेमस है Bihu का, असम का Bihu डांस। अगला जो नृत्य है मध्य प्रदेश का वो है Sattariya, और Sattariya डांस बिलोंग करता है आपके भारत के असम स्टेट को, और साथ में Sattariya जो है वो एक क्लासिकल डांस है इंडिया का। तो Bihu और Sattariya ये दोनों डांस बिलोंग करते हैं आपके असम को। अगला जो नृत्य है वो नृत्य है आपका Odisi, और Odisi नृत्य बेसिकली अगर देखा जाए तो ये पहले टेम्पल्स में या मंदिरों में किया जाता था, और इनको करने वाली जो महिलाएं हैं उनको महारिस के नाम से जाना, तो वुमेन्स are called the महारिस, जो इस डांस को करती। तो टेम्पल में डांस होता था, क्योंकि साउथ इंडिया में स्पेशली कई सारे इस प्रकार के डांसेस वगैरह आपको पहले किए जाते थे, तो उनमें से एक डांस है Odisi, जो भारत के क्लासिकल डांस में से आपको एक है। उसी के साथ में नॉर्थ इंडिया का एक इंपॉर्टेंट डांस है, उस नाम का, उस डांस का नाम है छाऊ, C H double A U, क्योंकि थोड़ा सा मैं उसके बारे में इसमें डालना भूल गया हूँ तो आप अलग से लिख लीजिएगा। तो स्पेशली वेस्ट बंगाल, उड़ीसा और इन रीजन्स में छाऊ करके जो इंपॉर्टेंट डांस है वो डांस भी आपको होता है, जो भारत का क्लासिकल डांस या फिर आपका भारत का शास्त्रीय नृत्य आपको है। अगला जो डांस है वो अगला डांस बिलोंग का है वो है Kuchipudi, और Kuchipudi बिलोंग करता है हमारे आंध्र प्रदेश स्टेट को, आंध्र प्रदेश को बिलोंग करता है और ये भी भारत के जो क्लासिकल डांस है उन क्लासिकल डांसेस में से यहाँ पर आपको एक है। अगला जो इंपॉर्टेंट डांस है भारत का वो डांस है Bharatanatyam, जो तमिलनाडु का फेमस डांस है और भारत के सबसे बेहतरीन डांसेस में से आपको एक होता है। ये तमिलनाडु के अंदर काफी समय से किया जा रहा था, लेकिन नाइनटीन सेंचुरी के बाद, नाइनटीन सेंचुरी में स्पेशली आपके तंजोर और आसपास के क्षेत्र में इस डांस को बहुत बड़े लेवल पे किया गया था या बड़े लेवल पे इसको प्रमोट किया। तो Bharatanatyam belong to the Tamil Nadu, जो भारत के क्लासिकल डांस में से एक है। अगला जो इंपॉर्टेंट डांस है वो डांस है आपका Kathakkali, बड़ा फेमस डांस है और मेरा ये फेवरेट डांस है। मैं बचपन में दूरदर्शन पे कुछ ऐसे रात को प्रोग्राम्स आते थे जहाँ पे Kathakkali होता था और बड़ा एंजॉय करता था। मैं समझ में कुछ नहीं आता था, लेकिन मुझे तो पता नहीं क्यों देखने में Kathakkali जो है वो बड़ा अच्छा लगता था। तो केरल को बिलोंग करता है और ये भी भारत के जो क्लासिकल डांस है उन क्लासिकल डांस में से यहाँ पर आपको एक है। अगला जो इंपॉर्टेंट डांस है भारत का वो है Mohiniattam और ये भी बिलोंग करता है केरला से। तो Kathakkali और Mohiniattam दोनों क्लासिकल डांस है, तो एक केरल स्टेट के अंदर दो क्लासिकल डांस या दो शास्त्रीय नृत्य आपको है। तो Mohiniattam is very famous dance जो केरल के अंदर आपको होता है। खैर इनके बारे में डिटेल हम लोग अलग अलग वीडियोज में देखेंगे। ओके, अगला जो डांस है वो है Lavani. महाराष्ट्र का एक इंपॉर्टेंट डांस है जो बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक डांस आपको होता है महाराष्ट्र का। ऑब्वियसली बात ये क्लासिकल डांस में आपको नहीं है, तो Lavani बिलोंग करता है महाराष्ट्र को। अगला जो इंपॉर्टेंट डांस है वो है Garba नृत्य और Garba नृत्य कर बिलोंग करता है भारत के गुजरात स्टेट को। स्पेशली नवरात्रि के टाइम पर इस डांस को किया जाता है, लेकिन हमारे जेठा भाई और बाकी लोग तो इसको कभी भी कर लेते हैं। खैर ये डांस कभी भी हो सकता है, but basically it belong to the कि आपको उसको नवरात्रि में ही किया जाता है ना। तो उसको दो तरीके से, एक डांडिया से और एक बिना डांडिया से, ताल और डांडिया दो तरीके से इस डांस को परफॉर्म आपको किया जाता है। अगला जो इंपॉर्टेंट डांस है भारत का वो है Ghoomar और Ghoomar बिलोंग करता है राजस्थान को। राजस्थान का क्लासिकल डांस है, स्पेशली जो राजपूत डांस है तो उनमें से एक डांस आपको माना जाता है, it's also called the Rajput dance, है ना, Ghoomar डांस है। अगला नृत्य है वो है भांगड़ा और भांगड़ा बिलोंग करता है हमारे पंजाब स्टेट को। बड़ा फैसिनेटिंग सा स्टेट आपको है पंजाब, जहाँ पे भांगड़ा और गिद्धा दो डांस है, मतलब गिद्धा भी एक तरीके से भांगड़ा का एक फॉर्म आपको होता है। तो ये तमाम भारत के जो क्लासिकल डांस या संस्कृत आपके नृत्य आपको हुआ है। उसके अलावा एक और डांस है वो है Manipuri और Manipuri डांस करता बिलोंग करता है आपके मणिपुर स्टेट को। तो इस तरीके से ये तमाम भारत के इंपॉर्टेंट डांसेस आपको हुए। अब इनमें से क्लासिकल डांस कौन कौन से मैं आपको एक बार फिर से बता देता हूँ, आप नोट करिएगा। Bharatanatyam, कथक, Odisi, Manipuri, Mohiniattam, छाऊ, Kathakkali, Sattariya और आपका Sattariya, ये छह डांस, नौ डांस जो है ये बिलोंग करते हैं आपके, सॉरी एट डांस है, ये बिलोंग करते हैं आपके क्लासिकल डांस को, जो बहुत पुराने शास्त्रीय नृत्य के रूप में इनको जाना जाता है। तो इसका आप चाहें तो स्क्रीनशॉट आप ले लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पर आपको डांसेस हैं। उसके अलावा unacademy का आ चुका है बड़ा इंपॉर्टेंट ऑफर। देखो आपका mppsc का प्रीलिम्स आने वाला है और उसके लिए अगर आप अभी तैयारी करना चाहते हैं तो एक मई से लेकर तीन मई तक, तीन मई तक।
<coughs> सॉरी एक मई से लेकर तीन मई तक आप अभी जाके unacademy का जो फ्री लर्निंग प्लेटफॉर्म है उसका उपयोग कर सकते हैं। एक से तीन तारीख तक अगर रजिस्टर्ड करेंगे तो सेवन डे का फ्री ट्रायल आपको मिलेगा, जहां पर आपको सिंपली मेरा कोड पवन लाइव यूज करना है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा, उस लिंक पे क्लिक करके आप डायरेक्ट जाइए, पवन लाइव कोड डालिए और सेवन डे का फ्री सब्सक्रिप्शन आपको मिल जाएगा। उसके अलावा कई सारी इंपॉर्टेंट कोर्सेज जैसे जीत करके एक बैच है एमपी पुलिस और कांस्टेबल के लिए, उसके अलावा जीत कर, जिद करके एक बैच है जो mppsc prelims का थर्टी डे का एक मेगा रिवीजन बैच है जो सिर्फ मिल रहा है आपको वन डबल नाइन में। फिर जेल प्रहरी और वनरक्षक की भी कई सारी बैच आपको है जो तेईस मार्च से स्टार्ट हो चुकी है। ऐसे कई सारे बैचेस अभी के समय पे आ चुके हैं और इन बैचेस के माध्यम से आप अपना unacademy का जो प्लस सब्सक्रिप्शन है उसको परचेज कीजिए। सेवन डे का फ्री ऑफर है, सेवन डे फ्री रखिए और उसके बाद you can use my code Pawan live. और अभी भी जब आपको रजिस्टर्ड आपको करना है तो वो रजिस्टर्ड करने के लिए आप सिंपली मेरा कोड पवन लाइव यहाँ पर आपको यूज कर सकते हैं। तो कई सारे बैचेस अभी चल रही हैं और इन बैचेस के माध्यम से आप unacademy का पूरा लुत्फ उठाइए। mppsc और VYAPAM के जो तमाम कोर्सेज हैं इनका फायदा उठा सकते हैं। सेवन डे का फ्री ट्रायल है, इसका फायदा उठाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। So thank you for watching this lecture. Let's crack it. Thank you.